गाइज, ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे क्या आज वहाँ जाना ज़रूरी है, क्या आज उसे बुलाना ज़रूरी है, क्या आज उससे मिलना ज़रूरी है, क्या आज ऑफिस जाना ज़रूरी है। गाइज, जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले यूज करना है आपको is it necessary to, इसके बाद लगाना है वर्ब की first form and then object. ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। क्या आज वहाँ जाना ज़रूरी है? तो सबसे पहले यूज करना है is it necessary to, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है वहाँ जाना, इट मीन्स गो देयर। कब? आज, इट मीन्स टुडे। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, is it necessary to go there today, it means क्या आज वहाँ जाना ज़रूरी है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या आज उसे बुलाना ज़रूरी है? तो सबसे पहले यूज करना है is it necessary to, इसके बाद गाइज आपको लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है उसे बुलाना, इट मीन्स कॉल हिम। कब? आज, इट मीन्स टुडे। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, is it necessary to call him today, it means क्या आज उसे बुलाना ज़रूरी है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या आज उससे मिलना ज़रूरी है? तो सबसे पहले यूज करना है is it necessary to, इसके बाद लगाना है आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है उससे मिलना, इट मीन्स मीट हिम। कब मिलना? आज, इट मीन्स टुडे। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, is it necessary to meet him today, it means क्या आज उससे मिलना ज़रूरी है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्या आज ऑफिस जाना ज़रूरी है। गाइज इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। गाइज ऐसा सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे गलती से भी शोर मत करना, गलती से भी उससे बात करने की कोशिश मत करना, गलती से भी मुझे मत बुलाना, गलती से भी क्लास से बाहर मत जाना। गाइस जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका रूल। सबसे पहले यूज करना है डोंट प्लस वर्ब की first form and then object. ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। प्लस यूज करना है even by mistake, it means गलती से भी। समझते हैं एग्जाम्पल से, गलती से भी शोर मत करना। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यूज करना है डोंट प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है शोर मत करना, it means make a noise. इसके बाद लगाना है लास्ट में even by mistake. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, don't make a noise even by mistake, it means गलती से भी शोर मत करना। क्लियर। नेक्स्ट एग्जाम्पल है गलती से भी उससे बात करने की कोशिश मत करना। तो सबसे पहले यूज करना है डोंट, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है उससे बात करने की कोशिश, it means try to talk to her. इसके बाद लगाना है even by mistake. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, don't try to talk to her even by mistake, it means गलती से भी उससे बात करने की कोशिश मत करना।
क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल है गलती से भी मुझे मत बुलाना। तो सबसे पहले यूज करना है डोंट, इसके बाद लगाना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब है मुझे बुलाना, इट मीन्स कॉल मी, इसके बाद लगाना है even by mistake. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, don't call me even by mistake, it means गलती से भी मुझे मत बुलाना। क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल है गलती से भी क्लास से बाहर मत जाना। गाइस इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। गाइस ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे ऐसा नहीं है कि वह मुझसे बात नहीं करता, ऐसा नहीं है कि मैं उसे नहीं जानती, ऐसा नहीं है कि आप घर पर नहीं हो, ऐसा नहीं है कि वह पढ़ना नहीं चाहती, ऐसा नहीं है कि वह मुझसे नफरत करती है। गाइस जब ऐसा सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले यूज करना है it's not that, it means ऐसा नहीं है कि, प्लस यूज करना है सेंटेंस। अब यहाँ पे गए जैसा आपका सेंटेंस होगा उस टाइप से आप बनाओगे। क्लियर? ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। ऐसा नहीं है कि वह मुझसे बात नहीं करता, तो सबसे पहले यूज करना है it's not that, इसके बाद यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह मुझसे बात नहीं करता। अब आपको देखना है कि ये सेंटेंस कैसा है, तो ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव का। तो नेगेटिव का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस डोंट या डजंट प्लस वर्ब की first form and then object. तो वह मुझसे बात नहीं करता, इसका English बनेगा he doesn't talk to me. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, it's not that he doesn't talk to me, it means ऐसा नहीं है कि वह मुझसे बात नहीं करता। क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल है ऐसा नहीं है कि मैं उसे नहीं जानती, तो सबसे पहले यूज करना है it's not that, इसके बाद यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं उसे नहीं जानती, it means I don't know him. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, it's not that I don't know him, it means ऐसा नहीं है कि मैं उसे नहीं जानती। क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल है ऐसा नहीं है कि आप घर पर नहीं हो, तो सबसे पहले यूज करना है it's not that, इसके बाद यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है आप घर पर नहीं हो, it means you are not at home. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, it's not that you are not at home, it means ऐसा नहीं है कि आप घर पर नहीं हो। क्लियर? नेक्स्ट एग्जाम्पल है ऐसा नहीं है कि वह पढ़ना नहीं चाहती। गाइस सबसे पहले यूज करना है it's not that, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह पढ़ना नहीं चाहती, तो इसका English बनेगा she doesn't want to study. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, it's not that she doesn't want to study, it means ऐसा नहीं है कि वह पढ़ना नहीं चाहती। नेक्स्ट एग्जाम्पल है ऐसा नहीं है कि वह मुझसे नफरत करती है। गाइज इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.